नमस्कार प्रिय दर्शकों, मैं प्रियंका आप सभी लोगों का स्वागत अभिनंदन करती हूँ। कैसे हैं आप लोग? दर्शकों, आज हम बात कर रहे हैं वृषभ राशि के बारे में। कैसा रहेगा जून 2024 वृषभ राशि के जातकों के लिए, कौन से बड़े परिवर्तन हैं जो इस मंथ में होने जा रहे हैं और किन चीज़ों से रहना है आपको सावधान, इन सभी बातों की जानकारी इस वीडियो के माध्यम से हम आपको देंगे। दर्शकों, ये राशिफल चंद्र राशि व आपके नाम पर आधारित है, तो आप इसे उसी प्रकार से देखने और समझने का प्रयास करें। यदि आप अपनी जन्म पत्रिका का अवलोकन करवाना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कॉल करके संपूर्ण जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं कैसा रहने वाला है वृषभ राशि के जातकों के लिए जून का महीना। तो आपके राशि के स्वामी शुक्र हैं और शुक्र का गोचर आपके राशि में ही रहेगा। ये बहुत अच्छा योग बना हुआ है। आपके राशि में ही चतुर्ग्रही योग बना हुआ है, चार ग्रहों का एक साथ योग है जो कि इस समय पर आपके कार्य क्षेत्र में बहुत ही अच्छी सफलता आपको देने वाला है। लेकिन हो सकता है कि स्थान परिवर्तन आपको करना पड़े। कार्य क्षेत्र को लेकर के कुछ सावधानियां भी बरतनी होंगी और इसके साथ साथ कुछ परेशानियां, एक्स्ट्रा हार्ड वर्क करने की ज़रूरत पड़ेगी। हार्ड वर्क और स्मार्ट वर्क इस समय पर दोनों करना है। हार्ड वर्क करना अच्छी बात है, लेकिन अगर आप स्मार्टनेस भी साथ में रखते हैं किसी भी काम को करने में तो किसी भी परेशानी से या बहुत ज़्यादा इरिटेट फ्रस्ट्रेट होने से बच सकते हैं और इजीली काम को आप कर सकते हैं। इस समय पर प्रमोशन आदि के अच्छे योग बने हुए हैं। इनकम बहुत अच्छी रहेगी। इनकम के साथ साथ मंथ ऑफ के बाद धन व्यय अधिक मात्रा में होगा। कोई बड़ा इन्वेस्टमेंट आप कर सकते हैं। सूर्य का धन भाव में गोचर होगा पंद्रह जून के बाद, तो ये आपको बड़ी इन्वेस्टमेंट की तरफ लेकर के जाएगा। लेकिन इन्वेस्टर के बैकग्राउंड को ज़रूर चेक कर लें और भ्रमता की स्थिति ना पालें। राहु कई बार भ्रमित कर देते हैं। राहु का प्रभाव आपकी राशि में ही रहेगा, इसलिए आपको भ्रमता की स्थिति से बचना है। शनि कर्म स्थान में वक्र अवस्था में संचार करेंगे लास्ट जून से, तो इस समय विशेष में आपको ये ध्यान रखना है कि कोई भी गलत डिसीजन एंड मोमेंट पर आप ना लें। दैनिक आय आपकी बढ़िया रहेगी और कॉन्फिडेंट लेवल भी आपका काफ़ी अच्छा रहेगा। पंचम स्थान के स्वामी बुध का गोचर आपकी राशि में ही रहेगा, लेकिन पंचम से अष्टम मंगल का गोचर और पंचम में राहु का प्रभाव होने के कारण जो लोग लव रिलेशनशिप में हैं उनके रिलेशन में डिस्टर्बेंस, लड़ाई झगड़े, वाद विवाद बढ़ेंगे और साथ में मिसअंडरस्टैंडिंग इश्यूज क्रिएट होंगे। और इसी के साथ स्टूडेंट्स के लिए ये समय थोड़ा सा परेशानी भरा हो सकता है, परेशानी का माहौल रहेगा, यानी माइंड बहुत ज़्यादा डिस्ट्रैक्ट रहेगा। हो सकता है कि पढ़ाई में मन ना लगे या चीज़ें बार बार आप चेंज करने के बारे में, आ, जो सब्जेक्ट आपने ले रखा है या जो स्टडी आपने करने की सोच रखी है उसमें आप प्लानिंग्स चेंज कर दें, तो इस तरह की कंडीशन बन सकती है। स्पेशली इस मंथ ऑफ के बाद आपको अपने हेल्थ का ध्यान रखना है और इस पूरे मंथ में अपने लाइफ पार्टनर के साथ रिलेशनशिप में आपको स्पेशली ध्यान रखना है और अपने हेल्थ का भी ध्यान रखना है। तो दर्शकों, ये कुछ खास चीज़ें हैं जो कि वृषभ राशि के जातकों को प्राप्त होने वाली है। इसके अलावा संपूर्ण जानकारी के लिए स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कॉल करके आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए प्यार भरा नमस्कार।